हेलो फ्रेंड, मैं Chinmoy Banerjee, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का मोस्ट welcome है। आज मैं जैसे कि आप लोगों को पहले बताया था, मैं जो अपना डीवी का एक्सपीरियंस है उसको शेयर करने के लिए ये मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। मैंने I B P S R R B में मैंने 2022 में मैंने भरा था, उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ है और मुझे मैं वेस्ट बंगाल से एज ए जनरल कैंडिडेट मैंने भरा था, तो मुझे BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK अलॉट हुआ था। तो जिसकी डीवी की मेल आई थी, इनके वीडियो भी मार्क्स, मेरे मार्क्स जो हैं और जो मेरा डीवी का डेट आया था, इनके वीडियोस मैंने अपलोड कर अपने चैनल में डाल रखा है। अभी एट प्रेजेंट दो तारीख को, सेकेंड ऑफ मार्च को मेरी डीवी की डेट थी, तो अभी दो तारीख को मेरी डीवी हो चुकी है, मैं डीवी दे के आ गया। तो मैं एट प्रेजेंट आपको जो डीवी का जो भी एक्सपीरियंस है वो मैं आपको शेयर करने वाला हूँ कि क्या-क्या होता है। बेसिकली डीवी document verification जो है आज के डेट में आप मान सकते हो, जैसे कि हम अगर जूनियर एसोसिएट्स की बात करें तो जूनियर एसोसिएट्स में तो कोई इंटरव्यू है नहीं। तो बेसिकली क्या है कि जब हम प्री और मेंस क्वालिफाई कर जाते हैं और हमें बैंक अलॉट हो जाता है, तो हमें बैंक अलॉट हो गया। तो आपको document verification का मतलब ये है, बेसिक पर्पस जहाँ तक मुझे समझ में आया, जो कि मैं ये मेरा फर्स्ट टाइम है, तो मुझे जहाँ तक समझ में आया कि जो document verification का पर्पस ये है कि जब हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं, एप्लीकेशन जो भी भरते हैं, तो वहाँ हम जो भी अपने डाटाज देते हैं, जैसे मेरा होम एड्रेस हो गया या मेरे जो मार्कशीट हो गया या मेरे जो नंबर हो गया, एज ए एक्स मैन मैंने भरा था, तो आइदर आप सर्विंग होंगे, आइदर आप डिस्चार्ज होंगे, तो जो भी मैंने डाटा भरा है तो उसकी जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमें वहाँ सबमिट करानी है डुप्लीकेट में, और जो उसका ओरिजिनल है वो हमें वहाँ शो करना है। बेसिकली पर्पस document verification का ये है। document verification का मतलब ये कोई कतई नहीं है कि आपको कोई वहाँ निकाल रहा है, आपको कोई वहाँ छांट रहा है, उसके लिए कोई नहीं आपको बैठा है। आप सिलेक्ट हो चुके हो बैंक में, आपकी सिलेक्शन होगी, आपको जॉब मिलेगी, ये कंफर्मेशन है। कंपे मतलब बशर्ते कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन फॉर्म में जहाँ पर आपने फिलअप किया होगा, जो भी डॉक्यूमेंट्स वहाँ आपने शो किए होंगे वो फेक नहीं होना चाहिए, वो सारे ओरिजिनल होने चाहिए। ये है मैटर। तो document verification मेरा सेकंड को था, तो बेसिकली मैं जो भी है उसके लिए गया, तो नौ बजे की मेरी रिपोर्टिंग टाइम थी, नाइन नाइन ए एम की। अब यहाँ भी document verification का जो मैंने नोटिस किया वहाँ पर, BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK का 2022 का जो रिक्रूटमेंट है उसमें document verification चार डेट्स थे, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख और चार तारीख। ये चार डेट्स में document verification हुए हैं मार्च में, और हर डे दो दो शिफ्ट हो रही थी वहाँ, जो मैंने नोटिस किया। नौ से दो का एक टाइम था और दो से लेके शाम के पांच छह बजे तक का एक और बैच था। तो दो मतलब हर दिन दो दो शिफ्ट हो रहे थे, इस तरह से चार दिन की शिफ्ट थी। हमारा जो डेट था वो दो तारीख का नौ से दो वाला बैच हमारा था। तो जब मैं एट प्रेजेंट गया, मैं बेसिकली मेरे होम टाउन से वहाँ गया था, तो जो भी वहाँ के लोकल बंदे थे वो तो जल्दी पहुँच गए थे टाइम से, बट मैं लेट हो गया था। मैं अराउंड फिफ्टी ट्वेंटी मिनट्स लेट हो गया था। तो जब बेसिकली, और उनके पास नॉमिनल रोल थी, लिस्ट थी पूरी, तो एक शिफ्ट में वो जनरली चालीस से पचास बंदों को वो बुला रहे थे as a general ex-man जो भी हैं सारे उसमें थे उसमें। तो मैं प्रेजेंट एट प्रेजेंट जब मैं गया तो मैं फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स लेट था। तो बेसिकली नीचे जो वो था वो यूनाइटेड टावर था, कोलकाता का जो लोकेशन था वो बेसिकली मेरे को पता नहीं था, इसलिए भी मेरे को थोड़ा सा लेट हुआ। तो बेसिकली वो यूनाइटेड टावर जो है वो कोलकाता का जो धर्मतला का जो वो जो वो डलहौजी ये वाला जो लोकेशन है ये बेसिकली वहाँ सारे ऑफिसेज हैं बड़े बड़े जो भी हैं, तो वहाँ पर था। और ये यूनाइटेड टावर हुआ जो है ये जहाँ तक मुझे लगा ये पीएनबी की टावर है। क्यों? क्योंकि ये जो BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK है इसका जो स्पॉन्सर बैंक है ये पीएनबी है। तो पीएनबी है तो वो जो यूनाइटेड टावर जो है वो पीएनबी का अपना है, मीन्स पीएनबी की ऑफिस है वो, ठीक है। तो वहाँ हमारी लोकेशन थी। तो जब हम गए नीचे सारा हमारा वो कॉल लेटर जो डीवी की जो मेल आई थी वो पेपर हमारा चेक किया गया, हमारा आधार कार्ड चेक किया गया वहाँ नीचे सिक्योरिटी के द्वारा। वहाँ पर नीचे यूनियन वाले भी बैठे थे, ठीक है। अगर हम डिफेंस में सर्विस करते हैं, बेसिकली मैं एक्स मैन हूँ तो मैं बताऊँ डिफेंस में तो हम union is not allowed, party politics राजनीति is not allowed. हम देश के लिए सर्व कर रहे हैं, हमें देश के लिए सर्व करना है, सीधी सी बात है, हमें इन सब लफड़ों में नहीं पड़ना है। बट सिविल में क्या है, सिविलियन में ये यूनियन ये सब वहाँ चलते हैं, वो ऑथराइज है। तो नीचे यूनियन वाले बैठे थे, उन्होंने भी अपने जो लिस्ट है नॉमिनल रोल में हमसे एंट्री करवाया और अपना एक फॉर्म भी दे दिया, जो मीन्स उनका जो बुकलेट है मीन्स मेंबरशिप का, तो वो सब भी दिया। और काफी अच्छे लोग हैं, लोग काफी अच्छे हैं। जहाँ तक मैं फर्स्ट पहला अगर मैं एक लाइन में अगर आप मेरे से पूछोगे कि ये एक्सपीरियंस कैसा था, तो मैं ये कहूँगा कि सारे लोग वहाँ कोऑपरेटिव हैं, जो भी बैंक के स्टाफ हैं या जो भी हैं सारे कोऑपरेटिव हैं, सारे आपसे प्यार से बोल रहे हैं, अच्छे अच्छे से बोल रहे हैं। कोई यहाँ आपसे बुरा मीन्स करने के लिए कोई आपका बुरा नहीं चाह रहा। उनका खुद कहना है आपने कंपटीशन फेस किया है, आप कंपटीशन फेस करके सिलेक्ट हुए हो, आप यहाँ आए हो जॉब के लिए, हम आपको लेंगे। किसी ने कुछ ऐसी बात नहीं करी कि आप ये नहीं है आपका वो, सारे सब कुछ फैमिलाइज है। मीन्स कोई आपने अगर कोई एक प्रिंट नहीं छोड़ लेके गए हो या आपका जेरोक्स नहीं है, कुछ नहीं है, स्टाफ खुद अपने व्हाट्सएप नंबर पे बोल रहा है आप मेरे पास सेंड करो, वो खुद प्रिंट से निकाल के दे दे रहे हैं। मेरे साथ भी ऐसा हुआ, मैं भी दो चार चीजें जनरली क्या होता है जब हम लेके जाते हैं तो कुछ ना कुछ चीजें तो छूट ही जाती है, ये मान के चलो आप। अब हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी होना तो क्योंकि लास्ट डे जैसे आप मेरे वीडियो में देखोगे तो जो उनकी डीवी की जो मेल थी उसमें जो जो डॉक्यूमेंट्स थे, अब बेसिकली मैंने उस हिसाब से मेरे डॉक्यूमेंट्स लेके गए थे। अब जब वहाँ हम पहुँचे तो वहाँ उन्होंने एक अलग सी उन्होंने चेकलिस्ट दे दी, वो चेकलिस्ट भी सेम ही थी लगभग, जस्ट सेम ही थी चेकलिस्ट, बस उसका फॉर्मेट कुछ अलग था और उस फॉर्मेट में आपको वहाँ उसको रखना था। बेसिकली बातें, बात ऐसी है।
अब मैं आपको यहाँ के कुछ टेक्निकल पॉइंट्स बताऊँगा, जो कि जिसमें मैंने जो ऑब्जर्व किया, वहाँ जो बंदे हैं, जो वहाँ मैक्सिमम फंस रहे थे और प्रोसेस क्या क्या हुआ इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। अब बेसिकली जब मैं पहुँचा तो मैं तो लेट था तो सारे बंदे जो भी फोर्टी फिफ्टी अराउंड थे तो हमें एक बोर्ड रूम जो बोर्ड मीटिंग होती है, उस टाइप का एक रूम दिया गया, बड़ा सा रूम दिया गया, जिसमें लगभग चालीस पचास बंदों के बैठने की मीन्स थी। एक राउंड टेबल टाइप था, उसमें सारे चेयर्स लगे हुए थे। तो बेसिकली जो सारे जो पहुँच चुके थे नौ बजे, वो उन्होंने तो सारा कैप्चर कर लिया। अब हम तो हो गए लेट कमर्स में। तो बेसिकली फिर भी चार पाँच हम बंदे थे जो कि लेट कमर्स में आए थे तो हम फिर अलग से जो अपने लास्ट में है, वहाँ पर हमने अपना जुगाड़ बना ही लिया, व्यवस्था बना ली हमने। एक चेयर ले लिया और एक दो चेयर लेके एक में बैठ गए, एक में अपना डॉक्यूमेंट्स लेके बैठ गए। ठीक है तो हमें पहले ये बताया गया था उन लोगों को, जो जैसा हमने उनसे पूछा कि मैसेज क्या आया हुआ है पहला तो उन्होंने ये कहा जो भी आपके सर्टिफिकेट से डॉक्यूमेंट्स हैं, टेन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, जो भी आपने कंप्यूटर, जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स जो भी लगा रखा है आपने, सबसे पहले तो उसको आप सीरियल वाइज सेट कर लो और उस पर आपको सिग्नेचर करने हैं, हर एक पेपर पे साइन करने हैं और डेट डालनी है, करंट डेट डालनी है। ठीक है, ये तो हुआ फ़र्स्ट मैटर। उसके बाद सेकंड मैटर उन्होंने बोला कि जो भी आपका एड्रेस प्रूफ है, अब एड्रेस प्रूफ में एक टेक्निकल इशू है, आप जान लो इस चीज़ को, जो मैंने वहाँ फील किया। आईबीपी होता क्या है जनरली एड्रेस प्रूफ में हम जनरली आधार कार्ड के एड्रेस को देते हैं। अब होता क्या है, आधार कार्ड कई बंदों का हो ही ऐसा जनरली हो सकता है कि उसके पास दो तीन एड्रेस प्रूफ के आधार कार्ड हो। पहले उसने कभी कोई एड्रेस पे रहा होगा, जनरली हम एक्समैन है तो हमारे साथ तो ये जनरली हो जाता है कि हमने आधार कार्ड कहीं बनाया था, वहाँ का एड्रेस प्रूफ उस आधार कार्ड पे आ गया, फिर हमने क्या किया, अपना आधार कार्ड एड्रेस चेंज कर लिया, घर के एड्रेस पे एक और आधार आ गया, फिर हम कहीं और पोस्टिंग चले गए, वहाँ के हमने एक और आधार एड्रेस उस एड्रेस प्रूफ बना लिया। अब बेसिकली हमारे पास तीन चार आधार कार्ड आ गए हैं यूआईडीएआई के। बट प्रॉब्लम यहाँ ये है, वैलिड तो ठीक है, वो तो ठीक है, चलो आपका नंबर भी सेम है, वैलिडिटी सेम है, बट प्रॉब्लम यहाँ ये है कि जो हम आईबीपीएस का जब हमने फॉर्म भरा था इस आरआरबी का, उस टाइम पे हमने कौन सा एड्रेस मेंशन किया था, एक तो प्रॉब्लम ये है, वहाँ आपने जो एड्रेस मेंशन किया था उस एड्रेस का जो सपोर्टिंग ओरिजिनल आधार है उसी को आपको लेके जाना है। ऐसा नहीं है कि आपने एड्रेस कहीं का मेंशन कर रखा है और आप जो आधार लेके जा रहे हो वो कहीं और का आधार लेके जा रहे हो। यहाँ पर वो इस चीज को वो मीन्स एज ए उसमें डाल सकते हैं, मीन्स कि ऑब्जर्वेशन में उसको डाल सकते हैं। तो आप ऐसा कतई मत करें, ये फ्यूचर के लिए मैंने आपको एक ट्रिक टाइप का मैं यूज कर रहा हूं कि जो भी एड्रेस आप डाल रहे हो उसकी सपोर्टिंग जो सपोर्टिंग जो मेन आधार है उसको आप ले जाओ, कहीं और एड्रेस का मत ले जाओ ताकि वहाँ मिसमैच ना हो। आप जब भी जा रहे हो ना तो उससे पहले उसमें ये कोई भी DOCUMENT VERIFICATION में ये एक रहता ही है कॉलम कि आपने जो ऑनलाइन फॉर्म भरा था, आपकी जो मार्कशीट है, ये आपको लेके ही जाने हैं। तो ये सब बेसिक चीजें आपको जान लेना पहले ही है कि आपके आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन में क्या भरा था, जो फोटो आपने डाला था वहाँ वही सेम फोटो चलेगी, दूसरी फोटो नहीं चलेगी। जो आपने वहाँ एड्रेस प्रूफ दिया था उस एड्रेस प्रूफ का सेम आधार आपको लेके जाना है, पैन कार्ड आपको लेके जाना है, ठीक है। जो भी आपने मार्कशीट जो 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 आपने वहाँ शेयर किया है कि मैं आपकी क्वालिफिकेशन आपने जो जो शेयर करी है, उसके डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। ऐसा नहीं आपने क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन तक डाल रखा है, आप वहाँ जाके एमए की भी सर्टिफिकेट लगा रहे हो, उसकी ज़रूरत नहीं है। कोई आपसे नहीं पूछ रहा वहाँ। आप लगा दो वो अलग बात है, लेकिन आपने जहाँ तक किया है वही तक आप दो, उससे क्योंकि आप जितनी ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स वहाँ लगाओगे उसकी जेरोक्स लगानी पड़ेगी, वेरिफिकेशन आपकी उतनी ज़्यादा होगी। ठीक है, एक तो मैटर ये हो गया आधार का, एड्रेस का। दूसरी मैटर हो गई डॉक्टर्स, जो मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट का जो मेरा BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK का जो था वो मैं आपको बताऊँ, उनके साइट्स पे जो उनकी ऑनलाइन साइट्स है उनकी साइट्स में दो फॉर्म है, एक है एटेस्टेशन फॉर्म और दूसरा है मेडिकल फॉर्म। अब मेडिकल फॉर्म में क्या है, मेडिकल फॉर्म में उनका लिखा हुआ है साफ साफ कि आपको इसको किसी मीन्स डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मीन्स कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल से आपको उसको करवा के लेके जाना है। उसमें बेसिकली कुछ भी नहीं है। आप अगर BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK के साइट में जाओ और चेक करो तो आप उसमें देखना, उसमें बेसिकली कुछ भी नहीं है। हाइट वेट नॉर्मल है, जो नॉर्मल आपके जो ए, वो होते हैं, जो भी आपके नॉर्मल मेजर इश्यूज होते हैं, जैसे एड्स हो गया या सिफिलिस गोनोरिया या इस टाइप में जो मेजर मेजर जो है, टीबी हो गई, इस टाइप के वो हैं जो जनरली लोगों में होता नहीं है, तो वो तो नो नो करके आप चले जाते हो। मेरे साथ यहाँ एक इशू हो गया। मैंने क्या करवाया, मैंने अपने होम टाउन में जो हमारा प्राइवेट डॉक्टर मीन्स जहाँ हम जनरली जाते हैं अपने जो भी ट्रीटमेंट के लिए, उनसे हमने ये करवा लिया था साइन। अब जब मैं बेसिकली वहाँ गया तो उनका साफ साफ कहना है कि ये आपने प्राइवेट डॉक्टर से करवाया, ये नहीं चलेगा। आइदर आप पंचायत हॉस्पिटल से कराओ, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से कराओ, ब्लॉक हॉस्पिटल से कराओ, आंगनवाड़ी वाले भी नहीं चलेंगे। आपको किसी न किसी सरकारी हॉस्पिटल से ही करवा के लेके जाना है। और दूसरी बात, जो सरकारी हॉस्पिटल पे आप करवाओगे पहले तो उसका स्टाम्प होना चाहिए, जो सुपरिटेंडेंट या सिविल सर्जन कर रहा है उसकी स्टाम्प होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन नंबर अगर है उस इंडिविजुअल का उनका तो बहुत ही अच्छी बात है। और दूसरा जो उसमें चाहिए वो चाहिए जो राउंड सील है, जो राउंड सील है। जैसे अगर मैं वेस्ट बंगाल के BANGIYA GRAMIN VIKASH BANK की बात करूँ तो जो वेस्ट बंगाल का राउंड सील जो लगता है, जो राउंड सील है हॉस्पिटल की, जो राउंड सील लगती है कि हाँ सो एंड सो ब्लॉक का सो एंड सो पंचायत का ये हॉस्पिटल है, और उसकी जो राउंड सील है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की, वो राउंड सील लगनी चाहिए। और उस हॉस्पिटल का जो मेन सुपरिटेंडेंट या जो भी वहाँ का जो सीनियर मोस्ट जो मेडिकल अफसर है जो कर रहा है उसकी स्टाम्प होनी चाहिए, उसकी साइन होनी चाहिए। ये तो है मेन। इस चीज में काफी सारे बंदे जो है फंसे थे, काफी सारे बंदे मीन्स मैं ये अगर कह सकूँ तो मैं ये कहूँगा कि fifth means thirty to forty percent जो है लोग वो फंसे थे, जिसमें मैं भी एक हूँ, मैंने भी ये करवाया था। तो ये चीज जो है मेरी रिमार्क्स में उन्होंने ऑब्जर्वेशन में उन्होंने नोट कर ली। मेरी तीन चीजें नोट हुई थी। पहली चीज मेरी सबसे बड़ी गलती, मैं क्लास टेंथ का जो ओरिजिनल मार्कशीट है <laughs> वही मैं नहीं लेके गया, और मुझे यहाँ तक कि पता भी नहीं कि ये मेरे साथ है नहीं, वो मेरे घर में रह गया और मुझे पता भी नहीं चला, मैं ऐसे बाकी सारे मार्कशीट लेके चला गया वहाँ। क्लास ट्वेल्थ का जो मेरा ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट है वो आज तक मैंने कॉलेज से कभी लिया ही नहीं, वो मैंने कॉलेज से उठाया ही नहीं। मैं जनरली एयरफोर्स में सर्व कर रहा हूँ। एयरफोर्स में जब हम आए थे तो हमने अपनी मार्कशीट दिखाई थी, प्रोविजनल दिखाया था, हमने एग्जाम क्वालिफाई किया था और हम आ गए थे। यहाँ हमसे किसी ने सर्टिफिकेट का पूछा नहीं, हमने कभी निकाला नहीं, बीस साल हमने ऐसे निकाल दिए। ठीक है, तीसरी चीज जो मेरी नोट हुई वो हुई थी मेडिकल। ये जो मेडिकल की इशू के बारे में मैंने ये कहा, मैंने प्राइवेट से करवा लिया तो वो इशू नहीं हुई, बट उसमें मेरी दिक्कत नहीं हुई। मैंने अपने घर में जैसे उन्होंने मेरे को अराउंड मेरे डीवी के टाइम पे ग्यारह इलेवन थर्टी या बारह बजे मेरे को कॉल किया तो मैंने अपने घर में ये मैटर कन्वे किया। तो वो जस्ट फिर उन डॉग वो जो जिन डॉग जिनके पास मैंने करवाया था वहां वो डॉक्टर के पास गए, तो उनकी उनका लाइजन रहते हैं डॉक्टर्स का कि तो उन्होंने अपने जो हमारा जो वहाँ का जो पंचायत ब्लॉक हॉस्पिटल है, उन्होंने वहाँ के जो मेन सीनियर मोस्ट जो मेडिकल अफसर है उन्होंने टेलीफोनिकली उनसे बात की कि सो सो बंदा है, इनकी डीवी है वहाँ चल रही है, ये बंदा वहाँ इस तरह से फंस गया, मैंने इसका ये मेडिकल करवाया था, तो काइंडली अगर आप कोऑपरेट करें तो इसका जो सेम फॉर्मेट है, सेम फॉर्मेट सो सो जो इशू है आप इसको कर दें प्लीज, तो ये बंदा वहां से क्लियर हो सकता है। तो उनके रिक्वेस्ट को, जो हमारे डॉक्टर्स हैं उनके रिक्वेस्ट को हमारे मेडिकल अफसर जो थे वहां के ब्लॉक लेवल के, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और उन्होंने <laughs> लगे हाँ that time ही उन्होंने ये मैटर क्लियर कर दिया। और एक बजे के करीब मुझे मेरा व्हाट्सएप पे सेम जो डॉक्यूमेंट है मेडिकल वाला वो मेरे को मिल गया व्हाट्सएप पे। और वहां के लोग जो, जो भी बैंक के जो स्टाफ थे वो इतने कोऑपरेटिव थे, उन्होंने ये कहा कि अगर तुम्हारा इशू सॉल्व हो गया तो तुम एक काम करो, जस्ट वो व्हाट्सएप पे मैंने मंगवाया, व्हाट्सएप पे मैंने उनको सेंड किया, उन्होंने जस्ट उसकी प्रिंट निकाली और प्रिंट लगा दिया, और बाकी जो भी जो ओरिजिनल है ओरिजिनल भी मेरे को जमा करना है। अब ओरिजिनल का केस ऐसा था कि ओरिजिनल के बारे में उन्होंने मेरे को ये बोला कि तुम एक काम करो, ओरिजिनल वाला जो बैंक का जो हेड ऑफिस है, बैंक के हेड ऑफिस में अपने कॉल लेटर के साथ, आपका जो कॉल लेटर मेल पे रिसीव हुआ था उस कॉल लेटर के साथ आपने जेरोक्स तो यहाँ अपने मीन्स लगा ही दिया, तो अपने ओरिजिनल कॉल लेटर के साथ जो आपका जो ओरिजिनल ये जो मेडिकल आपने करवाया है इसको आप एज ए स्पीड पोस्ट भेज देना, आपकी इतनी रिक्वायरमेंट है। और बाकी जो टेंथ और ट्वेल्थ, टेंथ की जो मार्कशीट है और ट्वेल्थ का जो सर्टिफिकेट है ये आपको प्रोड्यूस करना है आगे के लिए। उन्होंने जब भी बोला, अब नेक्स्ट केस जो है वो मैं बताऊं कि एज ए एक सर्विसमैन की, ये तो चलो जनरल इशू है जो कि सिविल कैंडिडेट, जो जनरल कैंडिडेट है, सारे कैंडिडेट है इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी कैंडिडेट के साथ ये सेम प्रॉब्लम इशू हो रहा था। एक और मेजर इशू था वो मैं पहले आपको शेयर कर दूं। यहाँ क्या होता है, रेफरी मांगे जाते हैं। रेफरी, अब आप पूछोगे रेफरी क्या होता है, रेफरी कुछ नहीं होता। रेफरी मान के चलो दो गारंटेड टाइप के बंदे होते हैं, वो मीन्स जो क्लास वन गैजेटेड ऑफिसर होते हैं या स्कूल प्रिंसिपल होते हैं, कॉलेज के प्रोफेसर हो सकते हैं, एडवोकेट हो सकते हैं, कोई पीएसयू ऑर्गेनाइजेशन का कोई हेड हो सकता है या वहां के कोई अफसर हो सकते हैं, मीन्स इस तरह के। अब बेसिकली आप समझ रहे हो जो गैजेटेड अफसर की मैं बात कर रहा हूं। अब उनका यह कहना है कि आपको कोई दो रेफरी के नाम देने हैं, रेफरी ये हैं, इनके नाम देना है, इनका मोबाइल नंबर देना है, इनके एड्रेस देना है। अब यहां पर एक, यहां भी मैंने फेस किया कि यहां भी काफी सारे थर्टी टू फोर्टी परसेंट बंदे यहां भी फंस रहे थे। एक इशू मेडिकल की थी, दूसरा इशू ये मेजर इशूज जिसमें मैंने सारे लगभग बंदों को फंसते हुए देखा, चाहे इरिस्पेक्टिव हो सिविल का बंदा हो, इरिस्पेक्टिव एनी बंदा हो, कोई भी बंदा फंसते हुए मैंने देखा है।
वहाँ बंदे क्या, कहाँ फंस रहे थे मैं आपको बताऊँ। लोगों ने क्या किया, अपने स्कूल प्रिंसिपल का नाम तो डाल दिया, उनका मोबाइल नंबर डाल दिया, एड्रेस भी डाल दिया, ठीक है, बट बैंक का ये कहना है कि आपने प्रिंसिपल का नाम डाला, ये वो किस स्कूल में कार्य थे, मतलब आप पूरा उनका डाटा डालो, पूरा डाटा आपको यहाँ मेरे पास होना चाहिए कि अगर ये सो एंड सो हैं इंडिविजुअल, ये कहाँ के प्रिंसिपल हैं या किस पीएसयू के अफसर हैं या कौन से गजेटेड अफसर हैं, इनका मोबाइल नंबर ये है, इनका एड्रेस ये है। मीन्स इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए ताकि अगर उनके पास लेटर जाता है आपके वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग या कुछ भी रिगार्डिंग, तो वो वेरीफाई मीन्स एग्जैक्ट हो सके, कोई फेक ना हो। यहाँ पर काफी बंदों को मैंने फंसता हुआ देखा, लोगों ने ऐसे इनाम डाल दिया, अब उनका डेजिग्नेशन नहीं पता, ठीक है, किसी के पास मोबाइल नंबर नहीं है, कोई एड्रेस गलत डाल रहा है, कुछ कुछ डाल रहा है, एड्रेस पूरा नहीं है। इस तरह से मैंने फंसते हुए इंडिविजुअलों को देखा, जिसके कारण काफियों की डीवी होल्ड हो रही थी, रुक रही थी। मीन्स आपको भगा कोई नहीं रहा वहाँ, लेकिन वो आपको बोल रहे हैं कि आप पहले ये पता करके आओ जब आपकी डीवी कंप्लीट मानी जाएगी। तो यहाँ मैंने फंसते हुए छोटी छोटी चीजों को देखा है। अब लास्ट बात आ गई, चूंकि मैं एक्समैन हूँ, तो जो मेरी 40-50 जो बंदे थे उसमें कई सारे उसमें एक्समैन थे, उसमें अराउंड मेरे शिफ्ट में उस दिन लगभग 7 या 8 एक्समैन थे। तो जहां तक मैं बात करूं तो बाकी तो सारे जो थे वो ऑलरेडी डिस्चार्ज थे, तो जो अपना डिस्चार्ज बुक लेके आए थे और last salary slip discharge book हो गया, तो उनका सारा कुछ मैटर हो गया। अब मैं चूंकि मेरे साथ इशू ये हुआ कि मैं सर्विंग हूं अभी तक, तो उन्होंने मेरे से पूछा तो मैं सर्विंग हूं तो मेरे पास तो डिस्चार्ज बुक है नहीं, तो उन्होंने मेरे से एनओसी मांगी, तो मैंने अपनी एनओसी उनको शो कर दी, ठीक है। बट इसमें प्रॉब्लम यह है कि वो ये कह रहे हैं कि आपको ओरिजिनल एनओसी जमा करनी पड़ेगी, तो उन्होंने मेरे से ओरिजिनल एनओसी ले ली। अब इसमें मैटर ये हो गया कि मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि सर आपने तो मेरे को ओरिजिनल एनओसी ले लिया, अगर मैं आगे मेरे को कहीं अप्लाई करना है या कहीं तो मैं कहाँ से एनओसी लाऊंगा। तो उनका ये कहना है कि हमें ये नहीं पता, आप अपना एनओसी आप डुप्लीकेट निकालो, दूसरा निकालो, कोई भी करो, अपने ऑर्गेनाइजेशन से करो, हमें उससे मतलब नहीं, हमें आपका ओरिजिनल एनओसी चाहिए। एक ये हो गई, और बाकी आप अपनी सर्विस सर्टिफिकेट एक ला सकते हो जो आपको ये प्रूफ करता हो कि हाँ सो एंड सो बंदा अभी इन सर्विस है, इसका एड्रेस ये है और उसकी डेट ऑफ बर्थ आप मेंशन करवा लेना, आपकी सर्विस नंबर ये सब अगर मेंशन करवा सको तो वो उसको क्या करते हैं, काउंटर चेक कर लेते हैं आपके एनओसी के सर्विस नंबर के साथ, आपके जो मीन्स सर्विस सर्टिफिकेट का सर्विस नंबर है, मतलब मीन्स सर्विस सर्टिफिकेट आपका ये शो कर रहा है कि सो एंड सो बंदा एयरफोर्स में सर्विस कर रहा है। ये एनओसी को छोड़ के एक और आपका मीन्स एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हो गया जो आपका service number, rank, name, address, father's name अगर आपने वहां मेंशन कर लिया, ये सब काउंटर चेक करने के लिए बेसिकली, ताकि बैंक वालों को आप पे शक ना हो या वो जस्ट क्लियरली इजीली आप गॉन थ्रू हो जाओ उससे। और इसकी बेसिकली कोई पर्पस नहीं है। तो जहां तक मैं अगर इन सर्विस भी था, मुझे उन्होंने ज्यादा कुछ भी नहीं बोला, मेरे को सैलरी स्लिप है, मेरे को कुछ भी नहीं बोल, क्योंकि <clears throat> मैं अभी इन सर्विस हूँ तो उन्होंने मेरे को क्लियर बोल दिया, मेरी अभी थर्टी जून तक है, तो उन्होंने मेरे को क्लियरली बोला, जो भी जो स्टाफ मेरा डीबी कर रहे थे उन्होंने बोला तुम्हारी ज्वाइनिंग लेट होगी। तो मैं बोला सर वो तो मेरे को पता है, तो <clears throat> क्योंकि जनरली जो भी मार्च में डीवी हुई है इनकी ज्वाइनिंग अप्रैल मई तक आ जाएगी, तो ये ज्वाइन ऑलरेडी कर लेंगे। जो डिस्चार्ज है सिविल कैंडिडेट सारे, तो मेरी तो थर्टी जून तक की तो मैंने एनओसी लगा रखी है। तो उनका यही कहना है कि तुम्हारी ज्वाइनिंग लेट होगी, तो मैं बोला तो, तो मुझे, मुझे पता है कि मेरी ज्वाइनिंग लेट होगी, तो बोला ठीक है तुम्हारी थर्टी जून के बाद ज्वाइनिंग है, तो मैं बोला ठीक है। तो जहां तक ये अब जो, अब मैटर ये है कि जो भी आपके ऑब्जर्वेशन थे, वो आपको आइदर पहले किल करानी पड़ेगी। तो चूँकि मेरे मेरे पास तो टाइम अभी थर्टी जून तक है तो मैं धीरे धीरे भी अपने सारे जो मैटर है किल करा सकता हूँ। तो ये सब करने के मतलब मीन्स इतना करते करते और बाकी जहाँ तक ब्रेकफास्ट का इशू है, चाय तो उन्होंने प्रोवाइड करी थी, ऐसा कुछ भी नहीं था। बाकी लगभग एक से दो बजे तक तो हो गया था। मीन्स ऐसा नहीं है कि सारे बंदों को रोक रहे थे। जैसे जैसे बंदों का होता जा रहा था, बंदे अपने धीरे धीरे निकलते जा रहे थे, उनमें कहीं कोई दिक्कत नहीं थी। और धीरे धीरे <clears throat> हम चूँकि सर्विस वाले थे तो हमें थोड़ा लेट हुआ क्योंकि हमारे वेरिफिकेशन में टाइम लग रहा था। बाकियों की तो नॉर्मल सर्टिफिकेट थी और जो भी कास्ट सर्टिफिकेट ये सब कास्ट सर्टिफिकेट में भी कुछ लोग फंसते हुए नज़र आए, जो कि प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में नहीं था। तो आप जब भी जाओ तो फॉर्मेट चेक कर लो और इसकी भी कुछ वैलिडिटी होती है। हालाँकि मैं तो जनरल कैंडिडेट हूँ, मुझे इसका ज़्यादा आइडिया नहीं है, बट वहाँ ये हो रहा था कि कुछ की कास्ट सर्टिफिकेट एक साल से ऊपर लैप्स कर गई तो उनको बोला फिर से जमा करो, ये वो मतलब इस तरह की बातें हो रही थी। बाकी उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, जो भी उनका प्रिस्क्राइब फॉर्मेट था उस पर उन्होंने लगा ली, सारी जेरोक्स कॉपी उसमें साइन करवा लिया, अपना अपना एक फ़ाइल बनवा लिया और दो फोटोज उन्होंने रख लिए और इतना ही उन्होंने करके वो बोला कि तुम्हें अब जाओ, अब आपकी मीन्स जहाँ तक मुझे डीवी के बारे में पता चला कि डीवी की रिक्वायरमेंट इतनी है और अब जो इंडिविजुअल बंदे चले गए, अब घर में वो शांति से सोएँगे या कोई और एग्ज़ाम अभी एफसीआई एसएससी ये सब दे रहे होंगे तो दे रहे होंगे, एसबीआई की रिज़ल्ट तो आई नहीं, चलो छोड़ो, उसका हमें गम तो है लेकिन हम क्या करेंगे, तो जो भी है चलो छोड़ो, उसके लिए अब क्या कर सकते हैं। तो ये है, अब अगली जिन बंदों की है उनकी तो ज्वाइनिंग आ जाएगी। मैंने पोस्टिंग के बारे में भी जाते जाते जब मैंने उनके स्टाफ थे, वो सारे मैनेजर्स थे जो भी उनके स्टाफ आए हैं, जहाँ तक मेरे को लगा मीन्स पीओ लेवल के थे और क्लरिकल लेवल के भी बंदे थे जो मीन्स हमारे साथ बैठ के सामने जो चेक कर रहे थे, जहाँ तक मुझे लगा कि वो क्लरिकल लेवल के होंगे स्टाफ, और जो मेन थे जो उसको वेरीफाई कर रहे थे वो पीओ लेवल के थे, मैनेजर टाइप के बंदे थे। मैंने उन्होंने पोस्टिंग के रिगार्डिंग भी पूछा तो उनका साफ साफ क्लियर कहना है कि ये जो आप फर्स्ट जो ज्वाइनिंग करोगे ये पोस्टिंग नहीं है, this is placement. Means पहले आपको पोस्टिंग ये नहीं दी जा रही है, ये आपको प्लेस किया जा रहा है। मीन्स कहने का मतलब ये आप अच्छी पोस्टिंग की तो एक्सपेक्ट कतई मत करो आप। और अगर ये रूरल बैंक है तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पोस्टिंग तो आपकी छाट छाट के ऐसी जगह दी जाएगी जो आपको हो सकता है गूगल मैप में भी ना दिखे, लेकिन आपको जाना पड़ेगा, नौकरी तो आपको चाहिए, ठीक है, सरकारी नौकरी है, तो चलो उसका भी कोई नहीं। तो मैंने उसके बारे में भी उन लोगों से पूछा तो उनका साफ साफ कहना है कि ठीक है ये तो प्लेसमेंट है, बाकी आप ट्रांसफरेबल जॉब है, तीन चार साल बाद आप फिर अपने अपने लोकेशन पे जा सकते हो, अपने अपने होम डिस्ट्रिक्ट पे आपको पोस्टिंग मिल सकती है। तो वो सब अंदर की मीन्स जब आप आओगे तो वो सब हो जाता है, इसकी ऐसी कोई बहुत बड़ी इशू नहीं है। तो इतना सब कुछ मेरे साथ जो भी फर्स्ट डे को हुआ, तो आफ्टर that मेरे ये तीन ऑब्जर्वेशन पकड़े गए। मेडिकल का इशू तो मैंने वहीं किल कर दिया था, उसको मेरे को अब उनके ऑफिस भेजना है। बाकी जो ये दो ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो मेरे को प्रोड्यूस करने हैं, तो जहाँ तक मुझे लग रहा है कि मुझे बीच में कोई कॉल आएगा या ज्वाइनिंग के टाइम पे ही हो सकता है वो मेरे को बोले कि आप ये दोनों सर्टिफिकेट भी प्रोड्यूस करो। मीन्स ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको वहाँ कोई डिस्क्वालीफाई कर रहा है या कोई भगा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्टाफ बड़े क्रिस्टल क्लियर है, वो काफी अच्छे स्टाफ है वो।
मीन्स बैंक के लोग मीन्स सिविल ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा मुझे कहीं लगा नहीं कि कोई भी आपको कोऑपरेट नहीं कर रहा हो, सारे कोऑपरेटिव है। तो दैट्स ऑल, यही था मेरा एक्सपीरियंस। अब एट प्रेजेंट अगर एसबीआई की रिजल्ट आती है तो एक्सपेक्टेशन तो वहाँ भी है, बट क्वेश्चन तो काफ़ी टफ था। अब हमने तो जो करना था हमने कर दिया, अगला तो एसबीआई को ही करना है, तो एसबीआई करे। तो दैट्स ऑल फॉर आज के लिए, मैं इतना ही रखना चाहता हूँ। आप देखने मेरे वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय।